बात कर रहे हैं आज हम पोएम नमबर 20 गुजराती स्टांडर 9 हरी आओने ये एक लोक गीत है लोक गीत किसको कहा जाता है कि लोको द्वारा लोको माटे अने लोको ये बनावे लू होई that is लोक गीत है ना ऐसा होता है कोई प्रसंग हुआ like शादी का प्रसंग है और दुले का साइड है और दुलन की साइड है वो एक दूसरे के मिठी नौक जोग करते है कि देख भाई दुलहन तुमारा ससूर ऐसा है तुमारी सास ऐसा है तुमारा देवर ऐसा है तो उसके बारे में कमेंट् तो दूसरा जो पक्ष होता है, वो भी कुछ इसी प्रकार से करते हैं, कि भाई वो तो ठीक है, पर दुला तु देख तिरे अजमन भी ऐसा है, सुरी तुम्हारे सास भी ऐसा है, उसी तरह से रास गरबा होता है, नवरात्री का समय होता है, तो उन सब जगा पर लोग गीत गा अगर आपको लगता है कि ससुरकों में काना करना है या अंधा करना है तो उसके अंदरा परिवर्टन लाते हो। यानि कि रदे पूर्ण नीमंत्रण देता है और कहता है कि हे भगवान, हे श्री हरी, हे भगवान श्री कुछन, आप मेरे घर पे आओ, मैं आपका स्वागत करने के लिए तैयार हूँ और उसके लिए आगे से क्या-क्या प्रॉपर प्लानिंग करके कौन-कौन से तयारी करके बैठे है उसका वणन इसके अंदर किया गया है तो बहुत ही easily इसके अंदर step by step हम underline करते जाएंगे, समझते जाएंगे और हम numbers देखकर भी उसको आसामी से learn कर सकते हैं के शेरी वडावी सज करू घरे आवोने शेरी का मलता है गली यहापन number one आएगा कि जो गली है उसको मैंने सजा के वाली ने उसको आपने बो दिया है अच्छी तरह से साप सफाय कर दिया है तो शेरी को क्या किया है वडावी लिदी छे और उसको सज मतब तयार की है number one पॉइंट आएगा शेरी को साप सफाय की है यह भगवान अब आपको हमारे घर पर आ सकते हो दूसरा उसका topic बताए गया है that is आंगणिया आंगणिया का मलता है compound मैंने अपने शेरी के बाद दूसरा जो topic लिया है that is आंगणिया मैंने अपने घर का जो compound है उसके अंदर ये बगवान आपके स्वागत के लिए वहाँ पर मैंने फूल भी भी खेर के रखे हैं। तो आंगणिये वेरू फूल हरी घरे आओने। सेकेंड पॉट आएगा आंगणिया यानि कमपाउं उसके अंदर क्या रखा है। तो के फूल या फिर फ्रावर। उसके बाद आता है उतारा आपीशू ओरडा घरे आओरे तीसरा आएगा उतारा जहां पर आपको ठहराया जाएगा वो जगा। तो उसके लिए हम आपके लिए स्पेसिफाई एक अलग से बड़ा सा कमरा जिसको हम रूम कहते हैं। उसको गुज्रातिमा कहते हैं ओरडा कि हे भगवान आप आओ आओ आपके लिए खुद का एक परस्नली हमें कमरा देंगे। विल्डिंगे होती है जिसके अंदर फ्लोर हो। अब फ्रस्ट फ्लोर होता है एक माल के उपर दूसरा माल होता है उसको मेड़ी कहते हैं। कि हे भगवान मेड़ी ना मुल जदेशे हरी के अंदर हम आपको रहने के लिए देंगे यानि कि फर्स फ्लोर पे आपको हम कमरा देंगे इसलिए आप पेंचन मतलो आपको वहां से पीछे के साइड का खुपसरा सा वरंडा आगे के साइड का कमपाउंड दूर तक हमारा जो दाडम दातन का वलो होता है जो हम दातून कहते हैं तो जो दातून है वो हम दाडम नाम का जो ट्री आता है उसका दातून घिसने से आपकी जो टंग है आपका टीथ है और ये जो होता है इसको गम्स कहते है यानि कि जो हमारा पेड़ा होता है बहुत अच्छे होते हैं लि आमबज देशेरे, करेणी मलब करणनी चिप दैशू, मलब हरी तमें जो आप मेरे घर पे आओगे, तो करेण नाम का जो फ्लावर है, उसके द्वारा हम आपका आक्ता स्वाक्ता करेंगे, नावण, यानि कि नाहने के लिए आपको स्पेसिफाई गाउं के अंदर एक कुवा के बाजू में कुंडी होती है, लाइक एक होज या कह सकते है, एक छोटा सा स्विंग का बात होता है वो, तो हम आपको नाहने के लिए कुंडी स्पेसिफाई आपके लिए अलग से देंगे, that is यह आएगा, पॉइंट नमबर सेवन, आगे है आठा नमबर का पॉइंट है, अगर आप चाहो, तो कुए का पानी नहीं, पर नदी के अंदर जो सुबे का ताजा फ्रेश पानी होगा, वहाँ से नदी का नीर, मतलब पानी लाके हम आपको देंगे, आगे बता है, नमबर नाइन, भोजन आपीशू लापसी, जिना गुड़ होता है, घी होता है, और ग उसके साथ-साथ खाने में बताएंगे, that is, कडियल दूद, जिसको हम रबडी कहते है, दूद को बार-बार अगर हम गरम करके उसको हिलाया जाए, तो उसके अंदर बहुं सारे हम सूकामेवार डालते हैं, और उसके दवारा मस्त अच्छी से रबडी बनाते हैं, गुजरा में उसको कहते है, कड़ायलू दूद, तो हे भगवान, आप मेरे घर पे आओ, भोजन के अंदर तो हम अच्छे-च्छी लापसी तो देंगे, पर साथ में कड़ा हुआ दूद भी देंगे, खाने के बाद, खाने के बाद हम आपको क्या देंगे, तो ग्यारवा नमबर का पोइंट है, that is मुख्वास, मुख्वास में हम आपको देंगे, इलाइची, मलब एलची, तो 11 नमबर का पोइंट बनेगा, कहे भगवान, खाना खालो, यानि के लापसी खालो, उसके बाद कड़ायला दूद पीलो, और उसके बाद हम आपको सौफ के अंदर, after food, हम आपक पचास हरी, अलगले प्रकार की बहुत सारे पान बनते हैं, किसे में गुलकन डाल के देते हैं, किसे में सौफ डाल के देते हैं, किसी में ऐसा होता है कि नारियल का चुरा भी डाल देते हैं, तो कितने सारे पान की वेराइटी बनती है, कलकती पान होता है, फिर सादा पान ह होता है अलग अलग प्रका के चॉकलेट वाला पान भी होता है तो हम पचास जितने वेराइटी आपको पान की भी देंगे यह बारवा नंबर का पॉइंट है आगे हे बगवान आप बूर ना हो जा इसलिए हम आपके साथ खेल भी खेलेंगे के रमत महा आप इशू सोग ठार सोग्ठा किसको कहा जाता है सोग्ठा का मल होता है आज इसको हम इंगलिश में कहते है तर इस लुडो एक प्रका का सोग्ठा होता है इसमें रेड है ब्लू है यलो है ग्रीन है ऐसे अलग अलग प्रका के उसके पीस होते है हम ऐसा डाइस डालते है और जिस तरह से वो डाइ नमबर थर्ड जो स्टेंड होते है वो बहुत ही हैवी होते है और उसके अंदर लंबी सी पटिया फिट की जाते है उसके अंदर बहुत अच्छा सा डंलोप का गद्दा डाला जाता है बहुत अच्छी से रजाय डाले जाते है उसको कहते है धोलिया जैसे आदनी रजवाडी बड़ा सा पल पूतिक टैप का हिचका होता है, पेड के निचे लगाते बच्चों के लिए, एक ऐसा होता है जिसके लिए पाटिया लगाया जाता है छोटा सा और एक ऐसा भी होता है कि बड़ा सा बैठने का स्टेंड जैसा होता है, और वहाँ पर बैठोंगे तो मस धीरे-दीरे जूलता रहेगा, तो कहते हैं अगर आपके ने खाना खाया हिंडोडा के बेठा आपका डाइजस हो जाता है, तो हिंडोडा देंगे आपको हे हरी, आप घरे पर धार होने, इस तरह से ये संकलित किया गया लोग गित, भाशा के अंदर भावना के द्वारा, हरी यानि कि भक्त जो ह है, वो भगवान को बुलाने के लिए, ये स्रवश्षिष्ट लूग गित में से एक है, इसको लाइन वाइज अगर आप करोगे, तो इसके 15 पॉइंट्स बनते हैं, और 15 पॉइंट्स को लर्न करने से आपको बहुत ही एजिली आप इसके लर्न कर सेगे।